ये देखिए टेस्टी स्पाइसी पनीर कोला पूरी बिना क्रीम का इस्तिमाल के आप इस ग्रेवी को आसानी से घर पर बना सकते हैं Hello Everyone, Welcome to Foods Heaven आज मैं बनाने वाली हूँ कोला पूरी पनीर तो चली इसे ब्राना शुरू करते हैं सबसे पहले कोला पूरी मसाला बना लेंगे, इसके लिए एक पैन में दो टेवल स्पून खड़ा धनिया डाल देंगे, चार लाल मिच डाल देंगे, दो तीच पत्ता डाल देंगे, चार इलाइचे पिचका कर डाल देंगे, एक इंच दाल चीनी डाल देंगे, पांच डाल देंगे, साथ काली मेच डाल देंगे, एक चमच जीरा डाल देंगे, अब इसे दो मिट के लिए भुन लेंगे, इसमें एक टेबल स्पून सफेद तिल डाल देंगे, तीन टेबल स्पून गिसा हुआ सुखा नारियर डाल देंगे, इसे हम एक मिट के लिए भुन लेंग और उसके बाद गैस बंद कर देंगे और ठंडा होने पर इसे पीस लेंगे पैन में 3 टेबल स्पून ओयल डाल देंगे ओयल गरम हो गया है 6 लेसुन डाल देंगे 2 इंच अदरक डाल देंगे 30 सेकंड के लिए भून लेंगे इसे अब इसमें 3 रफ चॉप किये हुए प्याज डाल देंगे प्याज को 3 से 6 मिट के लिए पकाएंगे प्याज को बहुत जादा लाल नहीं करना है बस बस थोड़े सॉप्ट हो जाएं उतना ही पकाएंगे 12 काजू डाल देंगे दो मिट के लिए और भूल लेंगे ये देखिए प्याज के कलर हलका चेंज हो चुका है चार मिर्च डाल देंगे अब इसमें 3 तमाटर डाल देंगे इसे तब तक पकाएंगे चब तक जो तमाटर है वो अच्छे से गल नजाएं टमाटर अच्छे से गल गए हैं अब इन्हें ठंडा करके पीस लेंगे इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करके पीसे अब एक पैन में एक टेबल स्पून घी डाल देंगे घी गरम हो गया है इसमें एक टेबल स्पून कश्मीरे लाजमिश पाउडर डाल देंगे आदा चमच हींग डाल देंगे एक बार इन्हें चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसमें प्यास टमाटर का पेस्ट डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैंने कश्मीरे लाज मिच को पहली घी में एड़ किया है ऐसा करने से जो ग्रेवी का कलर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा और काजू की वज़े से जो ग्रेवी है वच्छे गाड़ी हो जाएगी अब इसमें दो टेबल स्पून कोला पूरी मसाला डाल देंगे जो हमने स्टार्टी में बनाया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको तीखा पसंदे तो आप इसमें एक टेबल फूल लाजमिश पौर्डर आड़ कर सकते हैं आदा कप पानी को ग्रैंडर जार में खंगाल कर ग्रेवी में डाल देंगे आप चाहें तो इसमें अपने हिसाब से पानी थोड़ा जादा भी आड़ कर सकते हैं मैंने यहां लगबग 1500 ग्राम पनीर लिया है स्वादनुसार नमक डाल देंगे आदा चमच गरम मसाला डाल देंगे इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढखकर पांच मिल्ट के लिए पकने देंगे पांच मिल्ट बार धकन हटा देंगे और एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए जो ग्रेवी है वो बहुत गाड़ी बनी है अब इसमें एक चमच कसूरी मेथी को ऐसे हाथों की मदब से मसल कर डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ गैस को बंद कर देंगे कोला पुरी पनीर बिलकुल रेडी है इसे सर्फ कर लेते हैं यह देखें स्पाइसी थिक ग्रेवियें बना हुआ कोला पुरी पनीर इसका टेस्ट भी बहुत लाजवाब है इसे गार्णिश करने के लिए पनीर को आप क्रश करके ग्रेवी के साइट्स में डाल सकते हैं अगर आपको कोला पुरी पनीर की रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज मेर चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले